नमस्कार साथियों, दोस्तों आज हम लोग भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न को हल करेंगे। ध्यान से दोस्तों देखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में हजार बार पूछा गया है। तो आइए दोस्तों क्वेश्चन को हल करते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा कि पृथ्वी के अंदर के हिस्से, पृथ्वी के अंदर के हिस्से को कितने भागों में बांटा गया है? तो कितने भागों में बांटा गया है दोस्तों? तीन भागों में बांटा गया है। पहला है भू प्रपर्टी है, दूसरा आवरण है और तीसरा केंद्रीय भाग। तीन भागों में बांटा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग फटाफट क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के ऊपरी भाग को क्या कहते हैं? पृथ्वी के ऊपरी भाग को क्या कहते हैं दोस्तों? भू भू प्रपर्टी कहते हैं। क्या कहते हैं? भू प्रपर्टी कहते हैं। तो इसका इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो पृथ्वी के ऊपरी भाग होता है उसको क्या कहते हैं? भू प्रपर्टी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है। भू प्रपर्टी कितने कितने किलोमीटर का क्षेत्र में फैला हुआ है, कितने किलोमीटर में है? तो कितने किलोमीटर में है? चौंतीस किलोमीटर में है। कितने किलोमीटर में दोस्तों? चौंतीस किलोमीटर में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग फटाफट क्या है। भूपर्पटी मुख्यतः किससे बना है? ये किससे बना हुआ है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बेसाल्ट चट्टानों से बना है। किससे बना है दोस्तों? बेसाल्ट चट्टानों से। बेसाल्ट चट्टानों से ये क्या है? बना हुआ है, बेसाल्ट चट्टानों से बना हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि यदि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर 12 बजे बजे हों 12 बजे हों तो भारत का मानक समय क्या होगा? तो मानक समय भारत का क्या होगा? पांच बजकर तीस मिनट होगा। क्या होगा? पांच बजकर पांच बजकर तीस मिनट होगा। पांच बजकर तीस मिनट होगा। चलिए <clears throat> next question क्या है दोस्तों देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पृथ्वी को कितने समय कटिबंधों में बांटा जा सकता है? तो कितने समय बांटा जा सकता है? 24 कटिबंधों में बांटा सक, बांटा जा सकता है। कितने कटिबंधों में बांटा जा सकता है दोस्तों? 24 कटिबंधों में बांटा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों देखिएगा। मेंटल कितने किलोमीटर किलोमीटर मोटा क्षेत्र है? तो कितना किलोमीटर मोटा क्षेत्र है? 2900 किलोमीटर मोटा क्षेत्र है। कितना है दोस्तों? 2900 किलोमीटर का क्षेत्र ये है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है कि भारत का मानक समय किस स्थान से लिया गया है? जो भारत का मानक समय है वो किस स्थान से लिया गया है? नैनी से लिया गया है। इलाहाबाद के जो निकट है नैनी से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? नैनी से लिया गया है, इलाहाबाद के जो सबसे निकट है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा।
भारत के मानक समय और ग्रीनविच के मानक समय में कितना अंतर है? तो कितना अंतर है दोस्तों? पांच घंटे तीस मिनट का अंतर है। कितने अंतर है दोस्तों? पांच घंटे, पांच घंटे तीस मिनट का अंतर है, तीस मिनट का अंतर है। ठीक है साथियों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा कि भारत के सबसे पूर्वी व पश्चिमी स्थानों में समा, समयांतर कितना है? तो कितना अंतर है दोस्तों? दो घंटे का अंतर है, दो घंटे का अंतर है। <clears throat> दो घंटे का भारत के पूर्वी और पूर्वी और पश्चिमी स्थानों के बीच में कुल कितने घंटे का अंतर है दोस्तों? दो घंटे का अंतर है। ठीक, इसको याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है। अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा 180 देशांतर, 180 देशांतर से कितनी, कितनी बार विचलित होती है? अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर से कितनी बार विचलित होती है? तो कितनी बार विचलित होती है? चार बार विचलित होती है। इसको याद कर लीजिएगा कि चार बार विचलित होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पृथ्वी के दो स्थानों की स्थिति के अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, तो स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? तो कितना अंतर होगा दोस्तों? एक घंटे का अंतर होगा। कितना होगा? एक घंटे का अंतर होगा। राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग फटाफट। ग्रीनविच किस देश में है? तो ग्रीनविच किस देश में है? यूनाइटेड किंगडम में है। कहाँ है? यूनाइटेड किंगडम में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों <coughs> देखते हैं हम लोग फटाफट। संपूर्ण विश्व का प्रमाणिक समय क्या है? संपूर्ण विश्व का प्रमाणिक समय क्या है? जीरो डिग्री देशांतर से सभी का समय यहीं से चालू होता है, यहीं से सब मानते हैं। ठीक है, जीरो डिग्री देशांतर से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या है देखिएगा। भूपर्पटी मुख्यतः रूप से किस किस से मिलकर बना है? तो किससे लिखे मिलकर बना है दोस्तों? ऑक्सीजन से मिलकर बना है, जो कि ऑक्सीजन आपका क्या है? Twenty six, forty six point eight zero percent है आपका ऑक्सीजन, और सिलिकॉन आपका twenty seven point seven two percent है आपका सिलिकॉन है। फिर एल्यूमिनियम कितना? Eight, eight point one three percent आपका एल्यूमिनियम है। ये आप याद कर लीजिएगा, तीन के मिलने से बना हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों देखिएगा कि 24 घंटे में सूर्य के सामने कितने देशांतर गुजर जाते हैं? तो कितने देशांतर गुजर जाते हैं दोस्तों? 360 देशांतर गुजर जाते हैं 24 घंटे में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा किस सागर से गुजरती है? तो किस सागर से गुजरती है दोस्तों? आर्कटिक सागर एवं प्रशांत सागर से गुजरती है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्कटिक सागर एवं प्रशांत महासागर से गुजरती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हम लोग क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? विश्व को कितने समय जोन में विभाजित किया गया है? विश्व को कितने जोन समय में विभाजित किया गया है? तो कितने विभाजित किया गया दोस्तों? 24 समय जोन में विभाजित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सियाल क्षेत्र में कितनी बहुल, आ, किसकी बहुलता बहुलता होती है? तो किसकी है? सिलिकॉन, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम, एल्यूमिना की, की बहुल, बहुलता होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखते हैं हम लोग क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भूपर्पटी को कितने भागों में बांटा गया है? भूपर्पटी को दोस्तों कितने भागों में बांट, दो भागों में बांटा गया है, सियाल और सीमा, दो भागों में बांटा गया है। यदि दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और शेयर तो जरूर करिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।